हम सब को साइक्लिंग की प्रती समाज में जागरुकता लाने की आवशक्ता है ताकि स्वच पर्यावरन की साथ साथ हर एक मनुश्य के बहतर स्वास्तिका निर्मार हो सके ये बार शुकरवार को लोकसभा सांसद और भाजबा प्रदेश अध्यक्ष सुरेश कशप ने विश्व साइक्लिंग दिवस के उपलक्ष पर नहरू युवा केंद्र संगठन कारिक्टरम इमुम खेल मंत्राले भारे सरकार शिम्रा द्वारा आजादी के अमरित महुसव की विद्याले विधिक अध्यन संस्थान एवा लॉज शिम्रा में राजिस्करिय साइक्लिंग दिवस पर आयोचित समहरू के अफसर पर अपने संबोधन में कही उरोने कहा कि आजादी के अमरित महुसव के उपलक्ष पर पूरे देश में आज इस दिवस को मनाया जा रहा है इसी कड़ी में हिवाशर प्रदेश के सभी जिलों में इस दिवस का आयोचन किया जा रहा है उन्होंने कहा कि साइक्लिंग करना हमारे स्वस्थ शरीर के साथ साथ पर्यावरन के लिए बेहत महत्वण है उन्होंने कहा कि वर्ष 1960 से 1990 तक ता समय साइक्लिंग के लिए गोल्डन समय रहा है पश्चमी करन के बाद साइक्लिंग का महत्व कुछ कम बेशक हुआ है लेकिन आने वाले समय में ऐसी जागरुकता के माध्यम से अवश्य रूप से इसका महत्व बढ़ेगा और पर्याभरन के साथ-साथ हर एक मनुश्य के स्वास्थे में सुधार होगा इस अफसर पर सांसत ने इस दिवस के उपलक्ष पर आयोजित साइक्लिंग रैली को हरी जंडी दिखा कर रबाना किया जिसमें 75 सदस्यों ने हिसा लिया साइक्लिंग रैली का रूट एवालोज चोड़ा मैदान आखाशवानी होटर पीटर हॉप इंदियन इस्टिटूट अफ एडवांस स्टडी आईटी आई समरहिल चौक एग्रिकल्चर कॉपरेटिव स्टाफ ट्रेनिंग इस्टिटूट सांक्टी और वापस एवालोज र रहूंगा साथी साथ आजादी कामरीत महत सबर उसके साथ आज पूरे देश भर में विश्व साइक्ल दिवस्के अफसर पर अनेक स्थानों के उपर साइक्लिंग की डेलीज निकाली जा रही है और जो देश की जो एक बहुत बड़ा कारिकम आज देश भर में पजबतर स् उसी कड़ी में हिमाचल में भी आज पूरे सभी जिलों में और जो प्रदेश तरिय कारिकम यहां शिमला में जो आज़ित किया गया है तो मैं इस अफसर पर बधाई देना चाहूंगा नेरी यूकंद्र ने इसको आज़ित किया है साथी साथ मैं यह भी कहना चाहूंगा कि साइकिल का और मैं समझता हूं बहुत बड़ा एक हमारे जीवन के लिए महत्त्यों है लेकिन आज के समय में हम देख रहे हैं जब हम कहीं न कहीं वेस्टर्न कल्चर की ओर ज्यादा आगे पढ़ रहे हैं ऐसे समय में साइक्ल का महत स्वास्त रहे चाहिए वो फिजीकली स्वास्त हो मेंटली स्वास्त हो और इसके साथ साथ प्रयावन सरक्षन में भी जो अगर हम साइकल का उपयोग करेंगे तो परदूशन से कहीं न कहीं हमको निजात मिलता है तो मैं इस अफसर पर यही संदेश देना चाहूंगा कि हम सब को फिर से एक बार अपने जीवन में साइकल को अपनाना चाहिए साती साथ प्रयावन के स्रक्षन के लिए और स्वास्ते की दिश्टी से भी हमको साइकल को अपनाते हुए अपने जीवन के डेली प्योग में फोल्विलर का प्योग ना करके साइकल के और ज्यादा ध्यान झाल झाल